देखे स्टुडन यहां परमें क्वेशन नमबर 5 दे दिया गया है देखे PQNR इन्वेस्टेट 45,000, 70,000 and 90,000 respectively to start a business at the end of two year they earn a profit 1,64,000 what will be Q's share in the profit हमें Q का profit कितना होगा 1,64,000 में से यहां पर हमें ratio ने दिया गया है so हम इसे capital का जो ratio होगा उसमें उसे share कर देंगे so answer पर देखे हैं केपिटर का ratio यह कर देते हैं 45,000 is rest to 70,000 90,000 अब देखे हैं यहां पर 30 से 30 कट देंगे अब 45 देखे हैं आप 9 multiply by 5 करेंगे तो 45 मिल जाएगा और 70 को हम 14 multiply by 5 करेंगे तो 17 मिल जाएगा तो हमें 90 मिल जाएगा तो यहां से 5 से 5 काट देते हैं इसका ratio क्या हो जाएगा 41 अभी से हम सोल कर लेते हैं तो यहां पर हमारा answer जो हो निकल क्याता है 56,000 सो अप्शन नंबर बी इस करेंगे तो 56,000 की तो घ्टल कि टाएगा प्हां की तो प्हार एंबर दो प्हां की तो 57,000 जाएगा की प्हां झाल झाल